कुछ महिलाओं का गैंग अब बाबा बागेश्वर के कार्यक्रम के पहले सक्रिय हो चुका है और ये गैंग ऐसा है जिसे देखकर आपको लगेगा कि ये महिलाएं बाबा के दर्शन के लिए आई हुई हैं। बाबा का कार्यक्रम उनके लिए बेहद जरूरी है, इसीलिए वो कड़ी धूप में घूम रही हैं, बाबा का कथा सुनेंगी। लेकिन भीड़ में मौजूद इन महिलाओं का मकसद कुछ और ही है। अभी बाबा बागेश्वर बिहार आएंगे या नहीं, इसी पर सवाल उठने लगे हैं। वहीं दूसरी ओर अब जब कलश यात्रा निकला, उसी दौरान कई महिलाओं के गहने जेवरात ये सब कुछ गायब हो गए। कलश यात्रा के दौरान कई महिलाओं के कीमती जेवरात छीन लिए गए और अब जब छानबीन की गई तो मालूम पड़ा कि कलश यात्रा में शामिल पांच ऐसी महिलाएं थीं जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया है और इसी गैंग ने मिलकर बाबा बागेश्वर के कार्यक्रम के माहौल को बिगाड़ने की पूरी प्लानिंग कर रखी है और उनकी कोशिश थी कि आज भी जो कलश यात्रा है उसमें चोरी छीना झपटी की जाए और जब वो ये सब कुछ करके वहां से जा रही थी तभी पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं, क्योंकि अभी तो सिर्फ कलश यात्रा निकाली गई थी, जब कार्यक्रम होगा तो उस दौरान आपको क्या कुछ सावधानी बरतनी है ये जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि वहां तीन से चार लाख लोग पहुंचेंगे, उसमें आपको कैसे बचना है, क्या कुछ वहां पर व्यवस्था की गई है, सब कुछ आपको हम बताएंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बागेश्वर बाबा बिहार आएंगे या नहीं, इसी पर सवाल उठने लगे हैं। कार्यक्रम आयोजकों को ये नोटिस थमा दिया गया है कि आप कार्यक्रम नहीं कर सकते, क्योंकि जो भी उन्होंने वादा किया था, जो भी तैयारी उन्हें करनी थी, वो तैयारी नहीं हो सकी है। उसमें कमी के कारण ये नोटिस दिया गया है। हालांकि उस पर अभी कुछ ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन जब बाबा बागेश्वर के बिहार आगमन के ठीक एक दिन पहले कलश यात्रा निकाली गई, कलश यात्रा में हजारों महिलाएं शामिल हुई। जय श्री राम और बाबा बागेश्वर की जय करते हुए माथे पर कलश लेकर कलश यात्रा निकाल रही थी महिलाएं। तो वहीं इनके बीच कुछ ऐसी भी महिलाएं शामिल थी जो कि पूरे माहौल को बिगाड़ने की कोशिश कर रही थी। जी हाँ, कलश यात्रा के दौरान अचानक ही महिलाओं की जेवरात गायब हो गए, उन्हें पता नहीं चला और उनके गले से चेन गायब हो गए, कान से उनका झुमका गायब हो गया। ऐसे में अब पुलिस ने पांच महिलाओं को गिरफ्तार किया है। bageshwar dham के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के कार्यक्रम को बिगाड़ने के लिए ये गैंग सक्रिय हो चुका है। माहौल को खराब करने की कोशिश की जा सकती है, इसलिए आपको सावधान रहना है। फिलहाल कलश यात्रा के दौरान माहौल को खराब करने की कोशिश की गई, ये देखने को मिला है कि किस तरीके से चोरी छीना झपटी के मामले शुरू हो गए हैं। कलश यात्रा में शामिल महिलाओं के बीच एकदम से अफरा तफरी का माहौल हो गया, जब अचानक ही मालूम पड़ा कि उनके जेवरात कोई चुरा रहा है। बाकी आपको हम बता दें कि तेरह से सत्रह मई तक नौबतपुर के तरेतपाली मठ में धीरेन्द्र शास्त्री दरबार लगाएंगे। हर रोज करीब तीन से चार घंटे तक दरबार में भक्तों की फरियाद सुनने वाले हैं, हनुमत कथा कहेंगे। तेरह से सत्रह मई तक हर रोज करीब तीन से चार लाख लोगों की आने की उम्मीद है कार्यक्रम में, उनके लिए तैयारी भी पूरी कर ली गई है। ऐसे में जब ऐसी खबर सामने आती है कि पहले दिन ही कलश यात्रा में चोरी होने लगी, जिससे महिलाएं भी उसमें शामिल थी, तो अब सोचिए जब तीन लाख लोग कथा में शामिल होंगे तो क्या होगा। ऐसे में सावधान रहने की जरूरत है। हालांकि जिस तरीके से तैयारियां की गई हैं, स्टेज, पंडाल, ये सब कुछ बनाया गया है, पुलिस की तैनाती भी वहां रहेगी। यही वजह है कि आज भी जब कलश यात्रा के दौरान ऐसी कोई घटना होती है तो पुलिस ने तुरंत ही पांच महिलाओं को गिरफ्तार किया और उनसे पूछताछ कर रही है। उनके पास से हालांकि कुछ ही जेवरात बरामद हुए हैं, लेकिन लगातार उनके गैंग का पता लगाने की कोशिश की जा रही है। बाकी आपको बता दें कि आपको जब कार्यक्रम में जाना है तो सतर्क रहना है ताकि कोई भी अप्रिय घटना आसपास या फिर आपके साथ ना हो। बाबा के आगमन के पहले नौबतपुर के तरेतपाली मठ में कलश यात्रा निकाली गई थी। हजारों की संख्या में महिलाओं ने कलश यात्रा में भाग भी लिया। इस कलश यात्रा के दौरान महिलाओं के चेहरे पर जो खुशी और उत्साह थी वो देखते ही बन रही थी। भक्ति गीतों में लीन महिलाएं गाते झूमते हुए लाल और पीली साड़ी पहने माथे पर कलश लिए जय श्री राम और बाबा बागेश्वर की जय का नारा लगा रही थी, कलश यात्रा निकाल रही थी उनके बीच। लेकिन अचानक ही कुछ ऐसी महिला आई आ गई जो चोरी कर रही थी, जिससे कि कुछ देर के लिए वहां हो हंगामा होने लग गया। लेकिन पुलिस की त्वरित कार्रवाई की वजह से पांच महिलाओं को हिरासत में लिया गया है। उनसे पूछताछ की जा रही है ताकि अब जब ये कार्यक्रम की शुरुआत हो जाए तेरह तारीख से, तो अब जब तीन से चार लाख लोग बाबा का कथा सुनने आए, वहां पर मौजूद रहे, तो उनके साथ कोई ऐसी घटना ना हो। बाकी अब तो बस लोगों को इंतजार है तो बाबा बागेश्वर का बिहार में कल के कार्यक्रम का। तो फिर अगर आप भी धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ बाबा बागेश्वर के कार्यक्रम में जाते हैं, उन्हें सुनने जाते हैं, अपनी अर्जी लगाने जाते हैं, तो वहां जाएं, लेकिन सतर्कता बरतें। बाकी पुलिस प्रशासन तो तैनात रहेगी, कोई भी ऐसी घटना होती है तो तुरंत कार्रवाई की जाएगी। अब इससे जुड़ी कोई नई जानकारी, नया अपडेट कुछ सामने आता है तो आप तक उसे हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय इस पूरी खबर पर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।